सो गाइस, बहुत सारे लोग मांग रहे थे मेरे से कि राउंड डायल में एक वॉच की वीडियो चाहिए और डील जो चल रही है उस पर बेटर रहेगी कौन सी वॉच। तो टॉप की पांच वॉचेस लेके आप सबके सामने, और नॉइस और बोट की मैं बता दूंगा, यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं है। यहाँ पे मेरे पास सारी तो नहीं है बट यहाँ पे मैक्सिमम मैंने कवर कर दी है वैसे फिलहाल, ठीक है। अल्ट की है यहाँ पे, beatxp की वॉच है, Fireboltt की वॉच है, FASTRACK की वॉच है और वापस से beatxp की वॉच है, ठीक है। तो गाइस चलिए स्टार्ट करते हैं इस वीडियो को। वैसे अगर आप चैनल पे आ ही गए तो चैनल को क्यों नहीं सब्सक्राइब कर लेते हो, बेल आइकन कॉल कर दो। इस तरीके की वीडियोस आप सभी के लिए हमारे चैनल पे आती रहती हैं। और गाइस और साथ में इस वीडियो को शेयर कर दो मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों तक, ताकि उन तक भी इंफॉर्मेशन पहुंच सके और वो बेस्ट वॉच बाय कर पाएँ। अपने नियर डियर वंस को भी शेयर कर दो और वो एमोलेड डिस्प्ले वाली, खासकर कॉलिंग फैसिलिटी वाली, मैक्सिमम से मैक्सिमम फीचर वाली वॉच ग्रैब कर सकें। तो यहाँ पे आती है सबसे पहले सबसे कम प्राइस ब्रैकेट में जो देखने को मिलती है आपकी अल्ट की स्पंक प्रो। ये आपको सत्रह सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस ब्रैकेट में मिलती है। मेटल का स्ट्रैप मिलता है, मतलब मेटल का डायल मिलता है, पीछे की साइड प्लास्टिक बैक मिलता है, वायरलेस चार्जिंग के साथ ही वॉच आती है, रोटेटेबल क्राउन का ऑप्शन मिल जाता है, सेकेंडरी बटन मिल जाती है इसमें, और स्ट्रैप की क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, हार्ड मेटल है बेसिकली है। और वैसे ये वॉच आपके लास्ट मीडियम के लिए काफ़ी अच्छी है, थिनिस्ट पे नहीं चल पाएगी, ध्यान रखना आप सब, ठीक है। और यहाँ पे फीचर सारे के सारे मिल जाते हैं। सिक्सटी एट का स्मूथ you आई है, यहाँ पे पाँच सौ निट्स की ब्राइटनेस है, साढ़े पाँच सौ निट्स की करीब करीब ब्राइटनेस मिलती है। और यहाँ पे गेम्स कैलकुलेटर आपको देखने को मिल जाता है। वन सेकंड में आपको दिखाता हूँ एक बार। ये देखो मेन्यू स्टाइल भी आप यहाँ पे देख सकते हो, I watch वाला टाइप का मेन्यू मिलता है, बिल्कुल भी लैग नहीं करती बेसिकली, ठीक है। कैलकुलेटर का ऑप्शन मिल जाता है यहाँ पे, बीपी मॉनिटर भी देखने को मिल जाता है, बट ये सब मैं रिकमेंड नहीं करूँगा आपको कि वॉच से आप चेक करें, ठीक है। और एक गेम मिल जाता है इसमें आपको, बट इसमें फ्लॉ मैं बताता हूँ क्या क्या फ्लॉज हैं। सबसे पहला इसका नेगेटिव पॉइंट है, इसमें आपका ओनली वाइब्रेट करती है जब कॉल वॉल आती है, ओनली वाइब्रेट करती है जब रिंग मतलब अलार्म अलार्म लगाते हो, तो ये एक फ्लॉ है। और raise to wake always on display दोनों साथ में काम नहीं करते हैं, तो ये दो चीज़ अगर आप कॉम्प्रोमाइज़ कर सकते हो तो इस वॉच के लिए जा सकते हो। One point four five inches की बड़ी डिस्प्ले मिलती है, एमोलेड डिस्प्ले मिलती है, ब्लैक बॉर्डर एकदम मिनिमल है इसके अंदर। एनालॉग एंड डिजिटल दो वॉच फेस देखने को मिल जाते हैं। इसकी बेस्ट बाइंग आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी देखने के लिए, ठीक है। अब गाइस यहाँ पे हम बात करते हैं टॉप की वॉच। यहाँ पे जितनी वॉच रखी है उससे सबसे बेटर वॉच मैं कहूँगा यहाँ पे आ जाती है beatxp की evoke. इवन दो वेगा से भी बेटर है ये, मेरे पास वेगा भी रखी है, वेगा और इसको साथ ही में ले लेते हैं, ज़्यादा टाइम नहीं लगेगा फिर। तो यहाँ पे वेगा और इसका यूआई एकदम डिट्टो कॉपी है, सेम है यूआई, कुछ भी डिफरेंस नहीं, हज़ार निट्स की ब्राइटनेस है और मेटल का बिल्ड मिलता है, रिंग वाइब्रेशन म्यूट का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, twenty two M strap size मिल जाता है, डेडिकेटेड सेंसर देखने को मिलते हैं, एल्यूमिनियम केसिंग मिल जाती है। बट डिफरेंट है कि यहाँ पे जो स्ट्रैप स्ट्रैप की क्वालिटी काफ़ी अच्छी रखी गई इस बार, मैग्नेटिक स्ट्रैप टाइप का, सेम प्राइस ब्रैकेट में मिल रहा है ये वाला भी। और साथ ही में एक बटन आपको ऊपर ये पुश कर दी गई, ये रोटेटेबल वाली जो बटन है, दोनों में ही रोटेटेबल क्राउन का ऑप्शन देखने को मिल जाता है, बट ये जो बटन है ऊपर को पुश कर दी गई जो कि काफ़ी बेटर है। नीचे आपको एक सेकेंडरी बटन मिल जाता है देखने के लिए, तो काफ़ी मेरे को बेटर लगा इसका, खासकर इससे। तो इन दोनों में अगर आप कंफ्यूज हो तो आंख बंद करके इवोक के लिए आप जा सकते हो, क्योंकि आपको एक्यूरेसी भी ऑलमोस्ट सिमिलर ही देखने को मिलती है और दोनों ही वॉचेस आपके लास्ट मीडियम के लिए काफ़ी अच्छी है। थिन लिस्ट पे दोनों में से कोई सी वॉच नहीं चल पाएगी, ध्यान रखिएगा आप सब, ठीक है। तो डेफिनेटली आप जा सकते हैं इवोक के लिए, one of the best watch मैं कहूँगा इन सारी वॉचेस में से, खासकर मैं कह सकता हूँ। अब गाइस नेक्स्ट वॉच की तरफ चलते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट वॉच आ जाती है Fireboltt की वॉच, Fireboltt की Phoenix AMOLED, ये आपको दो हज़ार रुपये के प्राइस ब्रैकेट में मिल रही है ऑन अमेजोन अभी, और ये सारे के सारे फीचर को कवर कर देती है। अगेन ये Fireboltt का पुराना वाला यू आई दिया गया इसके अंदर, बट यहाँ पे one point four three inches की डिस्प्ले और स्मूथ you आई मिलता है, यहाँ पे लैग वैग नहीं करता है। साथ ही यहाँ पे गेम्स कैलकुलेटर ऑप्शन देखने को मिल जाता है, रिंग वाइब्रेशन बीट का ऑप्शन भी देखने को मिलता है यहाँ पे अगर आप सेटिंग में जाते हो तो ये भी इसमें काफ़ी अच्छा है। और और क्या बोलूँ आप सभी को, मेटल का डायल मिलता है, twenty two M strap size after market का आप यूज़ कर सकते हो। अगर मैं कंपेयर करूँ इन दोनों से तो ये काफ़ी स्लीक वॉच मिलती है, बट फीचर्स के मामले में ये थोड़ी सी बेटर परफॉर्म करती है इससे खासकर, ठीक है, क्योंकि इसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ रेस्ट टू वेक काम करता है, इसमें नहीं काम करता है, वो थोड़ा सा फ्लॉ है। इसमें जब अलार्म लगाते हो ओनली वाइब्रेट करती है, इसमें आपका प्रॉपर रिंग करेगी इन दोनों में, तो ये इसमें प्लस पॉइंट है, इसमें नेगेटिव पॉइंट आता है। बट बट अगर आपको थोड़ी सी स्लीक वॉच चाहिए और फॉर्मल लुकिंग टाइप की चाहिए तो आप इस वॉच के लिए डेफिनेटली जा सकते हैं। ये वॉच आपके लास्ट मीडियम रिस्ट के लिए काफ़ी अच्छी है, थिन रिस्ट पे भी चल सकती है, ये आपने सही सुना, ये वॉच थिन रिस्ट पे चल सकती है, बट ज़्यादा थिन नहीं होनी चाहिए, सब ये चीज़ ध्यान रखना, ठीक है आप सब। अब गाइस यहाँ पे नेक्स्ट वॉच की तरफ चलते हैं। यहाँ पे नेक्स्ट वॉच है बोट की ओ आर बी करके, ठीक है, twenty one double nine rupees के प्राइस ब्रैकेट में मिल रही है, और बोट का क्रेस्ट ओ एस मिलता है उसमें आपको, वो काफ़ी बेटर है, रिफाइंड है। अगर मैं बात करूं जो बोरिंग आपको यू आई मिलते हैं अदर वॉचेस में, उससे काफ़ी ज़्यादा रिफाइंड है जो बोट की आपकी ओ आर बी वॉच है। एमोलेड डिस्प्ले के साथ आती है और ऑलवेज ऑन डिस्प्ले का ऑप्शन देखने को मिल जाता है उसी के साथ साथ, बट एक फ्लॉ है उसमें भी, पॉलीकार्बोनेट बिल्ड के साथ आती है वॉच वो, ठीक है, और क्विक रिप्लाई का ऑप्शन मिलता है जो कि अदर वॉचेस नहीं प्रोवाइड करती है। साथ ही में आपको उसमें ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के दो वॉचेस मिलते हैं, एनालॉग एंड डिजिटल वाले, और रेस टू वेक का ऑप्शन देखने को मिल जाता है। Raise to wake always on display साथ में काम करते हैं, ये भी काफ़ी अच्छी बात है। दो बटन्स मिल जाते हैं आपको देखने के लिए। और अगर आप chain वाला स्ट्रैप लेते हो उसमें तो पच्चीस सौ रुपये के प्राइस ब्रैकेट में, और नॉर्मल वाला लेते हो तो इक्कीस सौ निन्यानवे मिल जाता है। और उसी के साथ साथ एक्यूरेसी भी काफ़ी अच्छी रहती है बोट की वॉचेस की। तो अगर आप बोट की वॉच देख रहे हो तो बोट की अभी रिसेंटली लॉन्च हुई है, बोट की ओ आर बी के लिए जा सकते हो। लिंक मैं दे दूंगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, वो आपको मिल रही है ऑन अमेजॉन, आप जाके ग्रैब कर सकते हो उस वॉच के लिए, ठीक है। अब गाइस आप एक वॉच के लिए जा सकते हैं, वो है नॉइस की फ्यूज प्लस। यस, उसका मैंने अनबॉक्स रिव्यू कर रखा है। पच्चीस सौ रुपये के प्राइस ब्रैकेट में लॉन्च हुई थी। अभी जो सेल पे प्राइस है वो पच्चीस सौ ही चल रहा है, but big billion day sale पे प्राइस और कम हो सकता है। One point four three inch की डिस्प्ले आती है, एमोलेड डिस्प्ले के साथ देखने को मिलती है, always on display, raise to wake दोनों ही साथ में काम करता है, काफी अच्छा लुक आता है, इन हैंड फील भी बेटर आता है, बट पॉलीकार्बोनेट बिल्ड के साथ वॉच आती है। तो अगर आप ढूंढ रहे हो एक नॉइस की वॉच, बट ये है कि उसमें आपको गेम्स कैलकुलेटर का ऑप्शन नहीं देखने को मिलेगा, तो वही है थोड़ा सा उसमें कॉम्प्रोमाइज़ करना पड़ता है। बोट की वॉच में भी आपको, जो मैंने आपको बोट की और भी बताई, उसमें भी आपको गेम्स कैलकुलेटर का ऑप्शन नहीं देखने को मिलेगा, ये ध्यान रखना आप सब, ठीक है। और last but not the least यहाँ पे आ जाती है ये FASTRACK की Revoltt F R one Pro लेना है। ये तो मेरे पास एफ आर वन है, F R one Pro buy करना आप, क्योंकि प्रो में आपको फीचर प्रो लेवल के मिलते हैं, एमोलेड डिस्प्ले मिलती है वन पॉइंट थ्री इंचेस की, और इसी के साथ साथ स्ट्रैप साइज सेम है, twenty two M after market का स्ट्रैप यूज़ कर पाओगे। और साथ ही FASTRACK का भरोसा आपको पता ही है, एक्यूरेसी FASTRACK की काफ़ी अच्छी रहती है, ठीक है। तो डेफिनेटली आप इसके लिए जा सकते हैं। राउंड डायल में अगर आपको चाहिए तो FASTRACK की Revolt F R one Pro के लिए को आप देख सकते हैं स्ट्रेट अवे, और काफ़ी अच्छे लुक के साथ आती है, गेम्स भी देखने को मिल जाते हैं वॉच में इटसेल्फ, ठीक है।
बट ये कि मतलब एक और आपकी FASTRACK की आई थी, अभी नाम याद नहीं आ रहा मेरे को, इन्फिनिटी क्या नाम था उसका, जो पच्चीस सौ रुपये में आई थी, तो वो भी काफ़ी अच्छी वॉच है, उसमें भी यूआई सेम ही मिलता है आपको देखने के लिए, ठीक है। तो आप जा सकते हैं उसके लिए, उसमें कैलकुलेटर भी देखने को मिल जाता है, तो वो काफ़ी बेटर हो जाएगी अगर आप चूज़ करना करना चाह रहे हो F R one, F R one pro में से, तो तीसरी वाली जो अभी लॉन्च हुई है FASTRACK की, उसके लिए जा सकते हैं, जो पच्चीस सौ रुपये के प्राइस ब्रैकेट में ऑन फ्लिपकार्ट मिल रही है, ठीक है। तो गाइस ये कुछ पांच वॉचेस थी मैंने जो आपको इस वीडियो में बताया, और इसमें से टॉप की तीन बताया था आप सभी को, जो मैं ऑल टाइम यहाँ पे नंबर वन पे रखता हूँ, मतलब वन टू थ्री पे रखता हूँ। वो है आपकी टॉप की नंबर वन जो वॉच है, वो यहाँ पे आती है beatxp की evoke. यस, इसको मैं नंबर वन पे रखता हूँ मैक्सिमम फीचर के साथ। अभी आपको वैल्यू फॉर मनी मिल रही है, और ये मैग्नेटिक स्ट्रैप चार चांद लगा रहा है, हज़ार निट्स की ब्राइटनेस, और काफ़ी अच्छा इसका लुक आता है, इन हैंड फील भी काफ़ी अच्छा मिल जाता है। Twenty two M strap size है, रिंग वाइब्रेशन म्यूट का प्रॉपर ऑप्शन मिलता है, रिंग करती है जब अलार्म अलार्म बजता है। तो गाइस मैक्सिमम फीचर चाहिए तो आपको evoke के लिए जाना चाहिए, ठीक है। अब गाइस सेकंड नंबर पे मैं कौन सी वॉच रखूंगा, सेकंड नंबर पे रखूंगा यहाँ पे ये रही Fireboltt की वॉच, Fireboltt की Phoenix AMOLED. Yes guys, इसमें एक ही चीज़ की मिसिंग है, एक ही फीचर मिसिंग है जो है ऑलवेज ऑन डिस्प्ले के साथ रेस्ट टू वेक काम करना, वो होता तो और कमाल की वॉच हो जाती। वैसे दो हज़ार रुपये के प्राइस ब्रैकेट में काफ़ी अच्छा ये ऑप्शन बन जाता है अगर आप चूज़ करना चाहते हो वॉच को, ठीक है। तो इसकी बेस्ट वाली लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी देखने के लिए। Last but not the least यहाँ पे FASTRACK की वॉच को मैं रखूंगा। FASTRACK Revoltt F R one Pro के लिए जा सकते हैं आप, और एफ आर वन प्रो आपको बाईस सौ निन्यानवे रुपये के प्राइस ब्रैकेट में देखने को मिल रही है, जो कि काफ़ी अच्छी डील बन जाती है, और लास्ट मीडियम टू थिन तीनों पे काफ़ी अच्छी लगती है एफ आर वन प्रो करके, ठीक है। तो ये तीन वॉचेस के लिए आप जा सकते हैं, और इन तीन वॉचेस को मैं रखता हूँ यहाँ पे टॉप प्रायोरिटी पे। और गाइज यही था सिंपल सा वीडियो, मैं थक चुका हूँ। अगर आपका क्वेरी इन तीनों वॉचेस के रिगार्डिंग या मतलब इन पांचों वॉचेस के रिगार्डिंग कुछ भी रहता है तो आप मेरे से कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हो। इस वीडियो को शेयर कर दो मैक्सिमम से मैक्सिमम लोगों तक, और चैनल को सब्सक्राइब करना कभी मत भूलना। बेस्ट बाय लिंक आपको सारी की सारी वॉचेस के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, और इन टॉप की तीन वॉचेस की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी। मिलता हूँ आप सभी से अगली वीडियो में, टिल then bye bye.